एक जंगल में बहुत से जानवर रहते थे। शेर जंगल का बादशाह था। उसका एक बेटा था जिसका नाम टूटू था। वो बहुत बहादुर और होशियार था। जंगल में एक बहुत खूबसूरत तालाब था, लेकिन इस तालाब में मगरमच्छ रहते थे। मगरमच्छों ने जो चाहा किया और किसी को तालाब का पानी नहीं पीने दिया। मगरमच्छों ने कहा कि पहले हमारे लिए फल और दीगर चीज़ें खाने के लिए लाओ, फिर पानी पियो। गरीब जानवरों ने जंगल से फल जमा करके मगरमच्छों को दिया और फिर मगरमच्छों ने उन्हें पानी पीने दिया। तमाम जानवर मगरमच्छों से तंग आ चुके थे, इसलिए उन्होंने जंगल के बादशाह शेर को इस बारे में बताने का फैसला किया। जानवरों ने कहा, चलो अब चलते हैं। इसी वक्त चालाक लोमड़ी ने कहा, अगर शेर बादशाह इस मामले में पीछे हट जाए तो उसे जंगल का बादशाह नहीं समझा जाएगा। लोमड़ी ने तमाम जानवरों को शेर के खिलाफ उकसाया। तमाम जानवर जंगल के बादशाह शेर के पास गए और उसे सारा मामला बताया और साथ ही कहा, तुम्हें हमें उन मगरमच्छों से बचाना है, वरना तुम इस जंगल को छोड़ सकते हो। ये कहकर तमाम जानवर वहां से चले गए। शेर के बेटे टूटू ने ये सब सुना। जंगल का बादशाह शेर सारी रात परेशान रहा। टूटू ने ये सब देखा। इसने जंगल के तमाम जानवरों को बुलाया और इनसे कहा, जंगल का बादशाह शेर बहुत अच्छा है, वो आप सबका ख्याल रखता है और आप ही हैं जो मुश्किल वक्त में उसे छोड़ रहे हैं। चालाक लोमड़ी ने कहा, इस छोटे बच्चे को इन बातों का क्या पता। लेकिन टूटू की बात जानवरों के दिलों को छू गई और वो सब शेर बादशाह के पास गए और अपने रवैये की माफ़ी मांगी और कहा कि हम सब मिलकर मगरमच्छों का मुकाबला करेंगे। सब सोच रहे थे कि मगरमच्छों का मुकाबला कैसे किया जाए। अचानक टूटू ने कहा, मगरमच्छ खाना पसंद करते हैं और उनका पसंदीदा खाना खरगोश है। अब खरगोश बर्बाद हो चुका था। फिर हाथी ने कहा कि हम खरगोश को नहीं मार सकते। टूटू ने कहा, नहीं, हम उसे नहीं मारेंगे, लेकिन हम उसे ज़रूर इस्तेमाल करेंगे। तमाम जानवरों ने टूटू के चेहरे की तरफ देखा और सोचने लगे कि इस छोटे बच्चे को उतना होशियार ख्याल कैसे आया। सबने खरगोश की हौसला अफजाई की और कहा कि तुम्हारी मदद से तमाम जानवर सुकून से रह सकते हैं। खरगोश उनकी हौसला अफजाई पर राजी हो गया। उन्होंने एक बहुत बड़ा गड्ढा खोदा और उसे पत्तों से ढांप दिया ताकि मगरमच्छों को मालूम न हो कि हमने उनके लिए जाल बिछा दिया है। अब काम शुरू हुआ। खरगोश ने मगरमच्छ से पूछे बगैर पानी पीना शुरू कर दिया। मगरमच्छों ने उसे देखकर बहुत गुस्सा किया और इनमें से एक ने कहा, उसकी सज़ा ये है कि हम उसे खाते हैं। दूसरे मगरमच्छों ने ये सुना और उनके मुंह पानी से भर गए। खरगोश ने मगरमच्छों को अपनी तरफ आते देखा। वो हल्के से वहां से भागा। मगरमच्छ भी लालच में उसके पीछे भागे। मगरमच्छ खरगोश का पीछा करते रहे, यहां तक कि वो वहां पहुंच गए जहां जाल बिछा हुआ था। खरगोश फंदे पर छलांग लगाकर दूसरी तरफ गिरा और तमाम मगरमच्छ गड्ढे में गिर गए।
इस तरह तमाम मगरमच्छों को उनके करतूतों की सज़ा मिली और खरगोश ने सुकून का सांस लिया। फिर सबने टूटू और खरगोश का शुक्रिया अदा किया और जंगल के बादशाह शेर ने बहुत बड़ी दावत की। इस तरह तमाम जानवर फिर से पहले की तरह खुशी से रहने लगे।